नमस्कार दोस्तों मैं मोहन वर्मा आज मैं MCQ टेस्ट सीरीज का 25 भाग लेकर आया हूँ जो 504 का है चलिए हम लोग आगे देखते हैं एक व्यक्ति का तस्वीर उधारन है समांतर का समरुपता का सर्वांगसमता का इन में से सभी का एक व्यक्ति का तस्वीर है आपके पास वो किसका उधारन है समांतर होगा सर्वांगसम होगा या समरुप होगा इसका राइट अमसर होगा समरुप क्योंकि उस व्यक्ति का यह तस्वीर हुब भहू रहता है जैसा उसका जिस आकार प्रकार का है उसी तरह से उसका यह तस्वीर भी रहती है इसलिए समरुप होगा इसका परतिक चिन कहलाती है यह जो परतिक चिन है यह क्या कहलाती है रेखाखंड, रेखा, कीरन, कौन तो यह जो है यह परतिक आपका रेखा का है रेखाखंड में इस्तरा रहता है कीरन आपका ऐसे रहता है और कौन आपका ऐसे रहता है तो ये आपका क्या है रेखा का एगला प्रस्ण है कीरन A.B. को किस प्रकार परदर्शित किया जा सकता है ये अभी हम लोग उपर में देखें कौन-कौन सा है तो राइट अंसर इसका C होगा रेखा गनीत के अध्यन से छात्रों की बुद्धी में विकास होता है तरक सकती का, मौखिकारी का, कला का इनमें से कोई नहीं तो जब रेखा गनीत बच्चे लोग पढ़ते हैं तो उससे तरक सकती, सोचने की सकती बढ़ती है इसलिए इसका राइट अंसर ये होगा ज्यामिती सब्द का साब्दिक अर्थ होता है ज्यामिती का जो साब्दिक अर्थ है रेखा की माप, छेत्रफल, भूमी की माप या आयतन ज्यामिती ये जियो से बना हुआ है इसलिए इसका जो साब्दिक अर्थ है भूमी की माप, जोमेट्री पुस्तक की लंबाई और चोड़ाई के मजदी कौन सा कौन बना होता है पुस्तक की लंबाई ये देखिए ऐसे ये पुस्तक की लंबाई हुआ और ये पुस्तक की चोड़ाई है माल ये कोई पुस्तक है तो ये लंबाई और चोड़ाई इसके बीच में कौन सा कौन बना हुआ है नीन कौन, अधिक कौन, समकौन, कौन नहीं बनता है कौन तो बन रहा है नीन कौन है नहीं, अधिक कौन भी नहीं ये समकौन है तो इसका राइट अंसर C हुआ विरित का संपूर्ण घेरा कहलाता है एक विरित है इसका ये संपूर्ण घेरा है ये संपूर्ण घेरा है ये संपूर्ण घेरा क्या कहलाता है व्यास आपका ऐसे होता है त्रिजिया केंदर से परिधी तक अधा होता है परिधी आपका ये जो चारो तरफ का घेरा है संपुर्ण घेरा ही परिधी कह राता है इसलिए इसका राइट अंसर C होगा ज्यामिति के अंत्रगत सम्मिति को समझाने के लिए सिच्छ को किसका प्रयोग करना चाहिए डबबा का, पतंग का, बोर्ड का, चौक का इसे पतंग का हम लोग उज़ करना चाहिए क्योंकि पतंग इस तरह से और ये रहता है दिखी एस सम्मिति और दो बराबर भाग में बटा हुआ है इसलिए हम लोग को और शिच्छ कों को पतंग का उज़ करना चाहिए सम्मिति का साब्धिक अर्थ होता है यहाँ पर हमने ज़श्ट देखा कि सम्मिति का साब्धिक अर्थ क्या होता है समान माप, बराबर बराबर सांखी की गनना ये माध्यों का विज्ञान है सांखी की गनना ये माध्यों का ये जो सांखी की है यहां गनना और माय धिक्का यह दोनों का विज्ञान है यह किस ने कहा था डाक्टर बावले ने कहा था दोस्तों आप लोग जान ही रहे हैं कि परते एक दिन MCQ टेस्ट सीरिज के अंत में एक प्रस्ण होता है इसका उत्तर आपनों को देना होता है और विनर बनने के लिए आगे बढ़ना है तो आज का यह प्रस्ण है इस प्रस्ण का उत्तर आपनों को ABC में से चून करके यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में लिखना है धन्यबाद दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में जैन जैन